अभय सूत्र, ये परे जाने का सूत्र है, तो ये निर्भय या निर्भयता की स्थिती की ओर भी ले जाता है, लेकिन देवी सूत्र एक सुरक्षा की तरह ज्यादा है. आपने मंगल सूत्र के पारे में सुना है, आपने बांधा है, आच्छा. अगर ये ठीक से किया गया होता, तो इसके पीछे सोच थी, दो प्राणियों को एक के रूप में बांधना. यही सोच थी, आज ये सिर्फ एक रस्म बन गई है, वो अलग है. लेकिन अगर कोई है जो ये जानता है कि इसे कैसे करना है, तो आप दो DNA को इस तरह से मिला सकते हैं. कि उर्जा के लिहाज से उन्हें अलग नहीं किया जा सकता है, चाहे कुछ भी हो जाए. जीवन में कई चीजें हो सकती हैं. अब अभय सूत्र आपको बांधने के लिए नहीं बना है. दो प्रकार के सूत्र दोनों को अभय सूत्र कहा जा रहा है. अभय सूत्र के परिभाशा देवी के सूत्र के साथ बहतर जाती है, जो लाल रंका होता है. जब आपको ध्यान लिंग से जुड़ी पंच भूत आराधना का सूत्र मिलता है, तो ये आध्यात्मिक आयाम को उभारने के लिए मूल रूप से आपके अस्तित्व के कुछ आयामों को बढ़ाने के लिए है. फिर इसे अभय सूत्र क्यों कहा जा रहा है? आपको समझना चाहिए भय का मतलब है डर. डर का आधार आपकी भौतिकता है. अगर आप भौतिक नहीं हैं, तो क्या आपको भय होगा? नहीं. ये भौतिक की सीमा है जो भय का कारण बनती है. अगर आप बिलकुल भी भौतिक नहीं हैं, तो आप किसी चीज़ से नहीं डरेंगे, है ना? तो उस संदर्व में इसे अभय कहते हैं. लेकिन असल में, ये परे जाने का सूत्र है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, हम बहुत सारे नामों का इस्तमाल नहीं करना चाहते थे, आप परिशान हो जाएंगे, है ना? तो ये निर्भय या निर्भयता की स्थिती की ओर भी ले जाता है. हम इसे निर्भय सूत्र कह सकते हैं और इसे अभय सूत्र. ये एक सुरक्षा की तरह है. ये आपके अस्तित्व के आध्यात्मिक आयाम को बढ़ाने के लिए है, ताकि आप कम भौत एक हो जाएं. अगर आप इतने शरीरिक नहीं हैं, तो आप में बहुत अधिक भय नहीं होगा. लेकिन देवी सूत्र एक सुरक्षा की तरह ज्यादा है. चोरों से मुक्त होने के दो तरीके हैं. अगर आपको हमेशा डर लगता है, कोई चोर आपके घर में आ सकता है और चोरी कर सकता है, तो एक तरीका है बाहर पहरा लगाना. दूसरा तरीका ये है कि आपके पास कुछ नहीं है और कोई भी नहीं आएगा. यहां तक कि अगर आप उसे बुलाएंगे तो भी वो नहीं आएगा, वो कहीं और चला जाएगा. तो ये उनका तरीका है, कुछ नहीं है, इसलिए कोई नहीं आएगा. इतना निडर. एक तरफ आप एक गार्ड लगाना चाहते हैं आपके पास अभी भी समान है आप गार्ड रखना चाहते हैं मैं देखता हूँ ऐसे बहुत सारे हाथ देखता हूँ जिनमें दोनों हैं ये अच्छा है तो इसे कैसे उतारें आप इसे कम से कम 40 दिनों तक रख सकते हैं अगर आप साबुन इस्तमाल नहीं कर रहे हैं बहुत ज्यादा साबुन तो ये ज्यादा समय तक चलेगा अगर आप बहुत अधिक साबुन इस्तमाल कर रहे हैं तो ये कम से कम 40 दिनों तक जीवन्त बना रहेगा अगर आप सिर्फ ठंडा पानी इस्तमाल कर रहे हैं तो ये ज्यादा समय तक चलेगा अगर आप गर्म पानी से नहा रहे हैं तो ये कम से कम 40 दिनों तक चलेगा ये है अगर धागा अपनी द्रटा बनाय रखता है तो वो उर्जा बनाय रखेगा तो कहीं 40-60 दिनों के बीच अगर ये सिर्फ एक धागा बन गया है तो धागा पहन कर घुमने का कोई मतलब नहीं है तो आप इसे उतार सकते हैं और इसे ऐसी जगा रख सकते हैं जहां ये आसानी से गल जाए आमतोर पर परंपरा ये है कि किसी पौधे के पास एक छोटा सा गड़ा खोदा जाता है और उसमें डाल दिया जाता है क्योंकि उसमें पानी दिया जाता है और तीन दिनों के अंदर वो खत्म हो जाएगा ये किसी और के हाथ में नहीं आना चाहिए ये ज़रूरी है जो आपके शरीर के इतने करीब रहा है आपके और देवी के बीच एक तरह का विवा हुआ है और आपके और ध्यान लिंक के बीच एक छोटे पैमाने का विवा है जब ऐसा हो तो ये सबसे अच्छा है कि ये किसी और के हाथों में न पड़े अगर वो जानते हैं कि इसका इस्तमाल कैसे करना है तो वे आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं इसलिए आपको इसे हमेशा गार देना चाहिए अगर आपके पास इसे गारनी की जगा नहीं है तो आपको इसे जला देना चाहिए आप इसे जला सकते हैं और राख लेकर इसे अपनी विशुद्धी से नीचे अपने शरीर पर लगा सकते हैं ये एक सरल तरीका है नहीं तो आप इसे गार दें अभय सूत्र को मंगाने के लिए डिस्किप्शन में दी गई लिंक पर जाएं या फिर इशालाइफ.com पर जाएं अभय सूत्र को महिलाएं लेफ्ट यानी बाहे हाथ पर पुरुष राइट यानी दाहिने हाथ पर बाढ़ें लाल रंग का धागा जिसे देवी अभय सूत्र कहते हैं उसे अपने हाथ में बानते समय तीन गाठें कुछ इस परकार लगाएं अभय सूत्र को 40 दिनों तक बाढ़ना है 40 दिनों बाद सूत्र को गीली मिट्टी में दबा दे या फिर उसे जला दे जलाने के बाद उसकी राख गले के गड़े यानी विशुद्धी चक्र और जहां आपकी रिबकेज मिलती हैं यानी अनहत पे लगाएं